Hello dosto, hindi android tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एंड्रॉयड फ़ोन के 5 secret codes के बारे में बताऊंगा जो आपके एंड्रॉयड फ़ोन के लिए है, लेकिन आप में से कई सारे लोगों को इन codes के बारे में पता ही नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये कोड बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस कोड की मदद से आप अपने mobile की काफ़ी सारी information निकाल सकते हैं जो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो अगर आप जानना चाहते हैं इन codes के बारे में तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं इन secret codes के बारे में तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना है। लाइक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो यहां पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ इस नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिए ताकि जब भी मैं इसी तरह की वीडियोस अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद दोस्तों आपको एक कमेंट कर देना है secret code. इतना काम करके दोस्तों आप ज़रूर से मुझे सपोर्ट कीजिए। दोस्तों फर्स्ट कोड की मदद से आप mobile के सार लेवल को चेक कर सकते हैं। आप में से कई सारे लोगों को सार लेवल के बारे में पता ही नहीं होगा। दोस्तों सार लेवल mobile के रेडिएशन के लिए यूज़ किया जाता है। आपके mobile में रेडिएशन अगर हद से ज़्यादा होगा तो ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो आपको चेक कर लेना है कि आपके mobile में सार लेवल कितना है। अगर आपके mobile में सार लेवल 1.6 है तो ये नॉर्मल है, लेकिन अगर इससे ज़्यादा होगा तो दोस्तों ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो अपने mobile में सार वैल्यू चेक करने के लिए आपको डायलर में जाना है और एक कोड डायल करना है *#07#। जैसे दोस्तों आप ये डायल करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा सार लेवल का, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मेरे mobile में जो सार लेवल है आप देख सकते हैं 1.6 है, यानी कि मेरे mobile का जो रेडिएशन है ये नॉर्मल है, ठीक है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा होगा तो दोस्तों ये खतरनाक हो सकता है। अगर आपके mobile में 1.6 से ज़्यादा होगा तो दोस्तों आपको अपने mobile कंपनी के सर्विस सेंटर से कॉन्टैक्ट कर लेना है, आपको वहाँ पर हेल्प मिल जाएगी। दोस्तों नेक्स्ट कोड की मदद से आप चेक कर सकते हैं आपका फ़ोन हैक है या नहीं, कोई बंदा आपकी कॉल सुन रहा है या नहीं। सारी डिटेल्स आप देख सकते हैं एक secret code की मदद से। अगर किसी ने आपके फ़ोन को हैक कर भी लिया है तो आप उसे डीएक्टिवेट कर सकते हैं एक secret code की मदद से। जी हाँ दोस्तों, तो ये कोड है *#62#। ये कोड दोस्तों आपको डायल करना है, अपने दोनों ही नंबर पर आपको डायल करके चेक कर लेना है। अगर ये कोड आपके फ़ोन में वर्क नहीं करता है तो एक और कोड है *#21#। दोनों ही कोड आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे। दोनों ही कोड आप अपने फ़ोन में चेक कर लीजिए, दोनों ही नंबर पर। तो मैं यहाँ पर अपने एक फ़ोन पर इसे डायल कर देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर डिटेल्स आ चुकी है, call forwarding win not reachable. आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे किसी भी ऑप्शन के सामने कोई mobile नंबर नहीं है, यानी कि मेरा फ़ोन हैक नहीं है। Voice not forwarded, data not forwarded, आप देख सकते हैं सारी डिटेल्स आ चुकी है। अगर दोस्तों यहाँ पर किसी भी ऑप्शन के सामने कोई mobile नंबर अगर शो होता है तो इसका मतलब उस नंबर पर मेरी डिटेल्स ट्रांसफ़र हो रही है, कॉल ट्रांसफ़र हो रही है, डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है, तो आपको उसे डीएक्टिवेट करना होगा।
ठीक है, तो डीएक्टिवेट करने के लिए दोस्तों आपको एक कोड डायल करना होगा, #002#। इस कोड को दोस्तों आपको डायल कर देना है। तो दोस्तों जो भी सर्विस एक्टिवेट होगी दोस्तों वो डिसेबल हो जाएगी और आपका फ़ोन बिल्कुल सेफ हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट कोड की मदद से आप mobile के IMEI number को चेक कर सकते हैं। हालांकि आप setting में भी चेक कर सकते हैं IMEI number, लेकिन अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपको mobile के सभी सीक्रेट शॉर्टकट के बारे में पता होना चाहिए, इसलिए ये कोड मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर आप अपने mobile में IMEI number को चेक करना चाहते हैं तो आपको डायल करना है *#06#। जैसे आप डायल करेंगे तो आपके सामने नंबर्स आ जाएंगे, आप चेक कर सकते हैं आसानी से। दोस्तों नेक्स्ट कोड की मदद से आप फ़ोन को पूरी तरह से टेस्ट कर सकते हैं, पूरी तरह से चेक कर सकते हैं। अगर आप एक पुराना एंड्रॉयड फ़ोन खरीद रहे हैं तो आप चेक कर सकते हैं टच सही से काम कर रहा है या नहीं, mobile के सभी सेंसर वर्क कर रहे हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं सिर्फ एक सीक्रेट कोड की मदद से। तो आपको डायल करना है *#0*#। जैसे आप ये डायल करेंगे तो आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पर मैं कुछ ज़रूरी बातें आपको बता दूँ। हो सकता है ये कोड आपके फ़ोन में वर्क ना करे, लेकिन अगर आप एक samsung का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो दोस्तों samsung के सभी फ़ोन में ये कोड वर्क करेगा। लेकिन अगर आप कोई और कंपनी का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आप ट्राई कीजिए, अगर वर्क करेगा तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर मैं डायल कर देता हूँ इस कोड को। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन आ चुके हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आप सभी चीज़ें चेक कर सकते हैं, mobile के सभी सेंसर वर्क कर रहे हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि टच स्क्रीन यहाँ पर ठीक तरह से वर्क कर रहा है या नहीं, ये सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फटाफट से इसे कर देता हूँ। इस तरह से दोस्तों काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हैं। दोस्तों आखिरी कोड की मदद से आप किसी भी jio नंबर पर कॉल फॉरवर्डिंग को एक्टिवेट और डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको डायलर में डायल करना है *401* और इसके बाद mobile नंबर आपको डायल कर देना है जिस नंबर पर आप कॉल फॉरवर्डिंग करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं एक नंबर डायल कर देता हूँ, इस नंबर पर मुझे कॉल फॉरवर्डिंग एक्टिवेट करनी है और दोस्तों इसे आपको डायल करना है अपने jio सिम पर। तो यहाँ पर मैं डायल कर देता हूँ। अब दोस्तों जैसे आप डायल करेंगे तो आप यहाँ पर मैसेज सुनाई देगा।
नंबर के लिए बिना शर्त कॉल फॉरवर्डिंग सक्रिय है। Unconditional call forwarding is now active on your number.
अब दोस्तों आपको अगर इसे डीएक्टिवेट करना है तो इसके लिए आपको डायल करना है *402। बस इतना ही दोस्तों आपको डायल कर देना है।
बिना अट कॉल फॉरवर्डिंग निष्क्रिय केले गेले आहे। आपके नंबर के लिए बिना शर्त कॉल फॉरवर्डिंग निष्क्रिय कर दिया गया है। Unconditional call.
तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी jio नंबर पर कॉल फॉरवर्डिंग को एक्टिवेट और डीएक्टिवेट कर सकते हैं इस secret code की मदद से। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अपने सभी फ्रेंड के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.